हाई प्रेंड कैसे उम्मिद करता होगी ठीक होगे प्रेंड अज मेरा इलेक्टरिकल में आपका स्वागत है प्रेंड आज हम यहाँ पे साड़े साथ एच्पी मोटर जो की तिरी पेज मोटर है उसके पंप की रिपेरिंग करेंगे और दोस्तों नया पंप नहीं मनाएंगे इसमें दूल मिट्टी जाने के करणा यह पंप खराब oh गया था यानि कि पूरी में दूल मिट्टी गुश गई थी तो हम कोल कर उसकी सपाय किया है और वापस इसको ऐसे की ऐसे ही सेट करेंगे जैसे पहले सेट था, वेसे ही हम सेट करेंगे तो दोस्तों इसके अंदर एक EMPILAR है, साफ्टिंग है, बाउल है, सिलिव है इसके अलावा कोई चीजे नहीं है, पंके के, यहाँ पर सबसे पहले हमने EMPILAR डाला था, उसके बाद में उसके उपर सिल्यू का सिल्यू डाली है और उसके उपर हमने बाउल डाल दिये हैं इसी परकार से दो बाउल यहां पर बिटा दिये हैं उसके बाद में यहां पर हम एमपिलर डालने जा रहे हैं यह एमपिलर हमने यहां पर बिटा दिया जो चाबी का टुकड़ा था उसको लगाया था चाबी के टुकड़े पे एमपुलर को पिक्स बेटाया था यानि कि वह लोक हो जाता है चाबी पे जाते ही ये शिलियो हमने डाली है इसको भी चाबी का छेट से मिलाना है चाबी के छेट से मिलते ही वह लोक हो जाते है इधर साफ्टिंग गूंती है। ल creat R लगाने के बाद में। यहाँ पर जालेंगे ईसे डोस टारते हुए जाएंगे इसमें कोई वासर सिम वासर की जरूरत नहीं यह क्योंकि दोस्तों जब हमने इसमें खोला था तो उसी में भी इसमें जरूरत नहीं थी किसी मौसर की और जगे भी इसमें ठीक टाक थी अगर दोस्तों आप पंप की सेटिंग अगर देखना चाहें तो नीचे आपको हम लिंक देदेंगे हमारा दूसरे वीडियो में जाकर आप देख सकते हो और यह हमने हमारे हाथ में दिखाए थी और सामने लगा के भी दिखाए थी वह नेक रिंग थी दोस्तों यहां पर रबड रिंग थी जो पा कि अदर भावल के अनडर ही पानी रहना चाहिए रिंग जरूर लगाना चाहिए धी और एंदर के रिंग भी लगी वहिह जो की पाने का काम नहीं दो Rock weapons रौकिए याने यान कि पानी देती है जितना पानी आपनी वावल के अथ्य करेнов Bowl करदें नालियों के साइदा से उपर तक पहुचा देता है उसके लिये यहां पे नेक रिंग बहुत अची रहती है अगर दोस्ति यहां पे नानी रिंग नहीं रहती है तो फानी उठाता है तो फाली के सएन्प में जब पानी गिर्ता है तो वापिस नेक बाउल के वहांँ के वाफिस नीचे गिरने लगता है यानि की मोटर तो घर करेगी पंप भी घर करेगा पाणी उपर तक पहुचाने की कोशिश करेगा पर दोस्तों उपर जाते जाती क्या होता है जब हमारे सपटे से यह से पंप से पानी ऊपर सपटे में होके उपर अपर तो वहाँ पर पानी डाउन हो जाता है तो वह इस भी इस कारणी डाउन हो जाता है यहाँ पर नेक रिंग होना जरूरी है तो यहाँ से दोस्तों हमने कापी एंपिलर और बाउल यहाँ पर बीठा दिये है ऐसे ही एक से एक प्रोक्सेस हम बिटाते हुए जा रहे हैं नेक रिंग यहां पर रबट रिंग लगाना है रबट रिंग हम लगा चुके यहां पर चाबी भी यहां पर लगानी है जो चाबी हम बिटा जैते हैं वो चाबी बिटाने के बाद में एंपिलर उसी चाबी में यह ईदर उदर गुमता नहीं है यहां पर और हम डालेंगे एमपिलर के उपर औरल चुके ए है आ, और कमपलीट हमारा जो एक एमपिलर और और आएगा, उसके बाद में complete हम यहां पर पूरे पंप की भी डिपेरिंग complete हो जाएगी यहां पर चले यह एक बॉल हमने लगा दिया है अब इसके उपर हमें एक शिल्यू का लगाना है जो की बूस के अंदर यहां से बूस के उपर चलती है यह ना बूस के उपर चलती है यहां पर लग क्योंकि अब दो चकनट हमें इसके लगाना है ताकि जो ए एंपिलर हमने जितने भी एमपिलर लगा यह उपर की तरफ किसके नहीं आना चाहिए और यहां पर कंपेटि अच्छे से इसको टाइट कर लेना है जो तो पाने से इतना टाइट कर लेना है दोनों को ताकि जब मोटर काभी गती से गुमने लगे तो खुलना नहीं चाहिए अगर यह खुल गए तो आपकी साप्टिंग भी तोड़ सकती है एमपिलर भी खराब कर सकती है बावल भी खराब कर सकती है चाहिए तो आप यहां पर अगर अच्छेह से आप से टाइट नहीं ऊ पारत एपकी चूड़ी बगए दो आप प्चराब merged म इस्तमाल यहां पर कर सकते हो पेपी कुप डाल कर भी चिपका सकते हो वह खुल पंप के उपर जो इस्टिगर लगा हुआ है उसकी जानकरे हमने आपको बता दी है चलिए तो अब आज चुके हम खेत के वहां पर जहां पर यहां पर एक डीपी लगी होई है और दूसरा यहां पर होल लगा हुआ है और एक स्टार्टर भी यहां पर कम्पलिट लगा हुआ है अब यहां पर इस्टार्टर का अंदर का नजरिये भी आप देख लीजे ओटो स्यूज भी यहां पर कम्पलिट लगा हुआ है त यहां पर दोस्तों को हम मोटर को इतने सेपटि देखे यहां पर रस्ते को ब डॉरी यहां पर अच्छे से जोयंट करके अच्छे से रसी से बांद कर क Final कर लバイ अब हुआ इन्तजार उसका है इसको होल में डालने का ओर इसका पानी देखें का यह पानी दे पाता है दोस्तों इस पंप की केपीसिटी डाइसो फिट गेराई तक हैं य्टाइसो फिट गेरा ही तक आहप इसको चला सकते हो आसानी से का इसंट आठ इस्टेज्य यह पंप है सो 167 की मोटर आठट इस्टेश पंप है पटाबट जब मोटर को होल के अंदर हम डाल देते हैं मोटर को डालने का आसान तरीका है दोस्तों कि मोटर के नीचे से एक रस्षा लगाना है जो कि मोटर को नीचे तक जाने के बाद में यानि कि पांच फीटे नीचे जाने के बाद में रस्षा आसानी से निकाल लेना है इस परकार से क्योंकि दोस्तों मोटर पर जटका नहीं लगता है ऐसे सपटा वगेरा तोटने का डर नहीं ही रहता है लगने का डर नहीं रहता है और दोस्तों वीडियो काफी मज़ेदार होने वाली है आगे वीडियो और भी शेंदार होने वाली है तो दोस्तों वीडियो को फूरी देख क्योंकि दोस्तों वीडियो लाइक करने के आपके कोई पैसे नहीं लगते हैं क्योंकि दोस्तों जब हम वीडियो बनाते हैं काफी समय हमारा वीडियो बनाने में बरबाद होता है तो दोस्तों काफी कटिनाई से एक वीडियो बन पाता है तो दोस्तों एक लाइक तो जरूरी करना है आपको तो चले तो दोस्तों अब आगे का कारे आपको दिखाते हैं यहां से दोस्तों हर 10 फिट पे आपको जो डोरी है आपकी केविल है उस केविल को हर 10 फिट पे बानना है जरूरी है दोस्तों नहीं तो दोस्तों जदा केविल क किल मौल के पसने का ज़्यादा चान्जिस रहता है। या फिर कभी हमारी मोटर बोर बोरविल के अं味 का जाती है्या तो जुगाड के जरीये निकालते हैं तो क็ कैविल खराप होने के जधा चान्स है। क्योंकि दोस्तों गॉल के अंदर पसने के चांस नहीं रहते हैं केबिल को अगर अच्छे से सेप्टी से बान के राप डालते हो तो यहां से मोटर को हमने पूरी कंपलेट उतार दी यहां पे दोस्तों मोटर को हमने 180 फीट पे उतार दी है अब करना क्या है कि फटा पड़ सी यहां पे इसको ग तो यहां से दोस्तों पड़ापट से हम रस्ते को बान लेते हैं कि बानने के बाद में दोस्तों यहां त्रीपेस की डिपी वहां पे स्टार्टर भी त्रीपेस का स्टार्टर लगा हुआ है उसी स्टार्टर से इस मोटर को ओन करके देखेंगे चले कंपलेट यहां पे तो और लेके आते हैं कि दोस्तो जो पानी देगी तो यहां पर पता भी चलना चाहिए कि पानी दे रही है है स्वास में लेकर आ गए हम यहां पर मोटरकोन कर दिया है दोस्तों देंकि हो काफी ज्याहदा प्रयसर दे। चेल एक बार सपट्टे को करें कि कितना ये पानी दे रही है तो यहां पर देख लीजिए दोस्तों कितना ये अपनी परेसर दे पा रही है खाफी परेसर ये दे पा रही है दोस्तों तो फिले दोस्तों वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वेल आइगन को भी परेस जरूर करें इस आप से भेले